विना ओप्लेशन बावासीर का इलाज आजकल मनुश्य के बिगड़े खान पान की आदतों के चलते बवासीर की समस्या आम हो गई है बवासीर को पाईल्स के नाम से भी जाना जाता है यह दो तरह की होती है आंतरिक बवासीर और बाहरी बवासीर बाहरी बवासीर में रोगी के गुदा के आसपास मस्से हो जाते है इसमें मस्सों में दर्द नहीं होता लेकिन खुजली अधिक होती है आंतरिक बवासीर में दर्द असहनिय होता है जिसके कारण कई बार मलत्यागने के समय खून निकलता है इसको खूनी बवासीर भी कहा जाता है बवासीर का समय पर इलाज होना बेहत जरूरी है इस वीडियो में हम आपको बिना ओपलेशन बवासीर के लिए आयुवेदिक एवम घरेलू मुस्के बता रहे है जिन्हें अपना कर आप पायल्स की समस्या से राहत पा सकते है इसब गोल इसब गोल बवासीर को रोखने के लिए अत्यधी को प्योगी है इससे ना केबल कड़े मल से राहत मिलती है बलकि पेड़ी साफ रहता है इसब गोल को रात में सोने से पहले दूठ या पानी में दो चमच मिलाकर सेवन करने से पायूस की समस्या से छुटकार अपा सकते हैं बवासीर का आयोवेदिक उप्चार पायूस का अंकेक्सूल बवासीर का अचुक एवा मसरदारक आयोवेदिक उप्चार है इन कैक्सूज में रीठा, काली जीरी, हरिता की जैसी जड़ी बूटियों का मिश्रम होता है जो बवासीर को प्राक्रितिक रूट से ठीट करने में मदद करती है यह कैक्सूज गर्द और परेशानी से राहत देते हैं और रखतस्राव को रोटते हैं यह आपच और कब्च की समस्या को हल करते हैं और इस समस्या से छुटकारा दुलाते हैं यह आयोबेदिक उपाएं आंतरिक और बाहरी दुनों गवासीर के लक्षनों को दूर करने में मदद करता है यह नियमित और आसान मलत्याग को बढ़ावा देता है यह कैपसूज मलत्याग के दौरान रखतसराव को नियंतरिक कर खुणी बावासीर में राहत प्रदान करने के लिए अत्यान कारगए है गुलाब की पत्वियाँ बावासीर में गुलाब की पत्वियों से बनी गुलकंद फाइदे मन होती है कब्ज और बावासीर को रोपने के लिए गुलकंद का सेवन करना लापकारी होता है मीम मीम बावासीर के रोगियों के लिए सबसे उत्तम आयुर्वेदिक औशधी है मीमित रूट से 10 क्राम नीम पानी में मिलाकर सेवन करने से इस समस्या से निजात पाया जा सकता है आवला आवला बावासीर के लिए प्रभावी है आवला पेट के लिए हेल्थी होता है आउला का चूर्म सुबह और शाम शहद के साथ सेवन करने से बहुत जल्दी बवासीर से राहत मिलती है हरीत्की हरीत्की कब्ज को गूर करने के लिए उपयोगी औशधी है बवासीर रोगी को हरीत्की का सेवन करना फायदे मंद होता है इसके लिए आप एक चम्मच हरीत्की को रात में गर्म पानी के साथ मिला कर पी सकते है बवासीर में ध्रिफला चूर्म रामवान उशधी है ध्रिफला चूर्म कई रोगों के लिए असरदारक होता है बवासीर के लिए आप रात में सुने से पहले एक चम्मच त्रिफला चूम का सेवन करें इससे आपको बहुत जल्द बवासीर के दर्दवा मस्सों से राहत मिलेगी बड़ी इलाइची बड़ी इलाइची बवासीर की अच्छूप गवा के रूप में काम करती है दरसल बड़ी इलाइची की तासीर ठंडी होती है जो बवासीर के दोरान राहत देती इसके लिए 50 ग्राम बड़ी इलाइची को तवे पर रख कर भून ले और ठंडी होने के बाद इन्हें पीस कर चूर्म तयार कर ले अब इस चूरी को सुबह खाली पेटे एक गिलास पानी में मिला कर पीने से ववासीर की समस्या ठीक होगी पाल्स गॉन क्याप्सूल सौ प्रतिशत प्राकृतिक जड़ीबूटियों से निर्मित एक लाख से अधिक संतुष्ट क्राहत जी एमपी प्रमाने कुडवता संपून भारत में उपलब्द पाल्स गॉन क्याप्सूल की अधिर जानकारी के लिए आप आयोवेज रीसर्च फांडेशन डॉट इन पर जाएं प्रोड़क्ट लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है यदि आपको यह वीडियो जानकारी पूर्ण लगी हो तो इसे लाइक करें और कमेंट के जरीए अपनी राए दे और वीडियो को सोशल साइट्स पर शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े और हमारी आने वाली नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए यूट्यूब के बेल आइकॉन को प्रेस करें